हेलो welcome friends. तो दोस्तों I think आप सभी ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा थर्ड पार्ट में एक लास्ट पेपर जीईएस का होता है, जिसमें history, geography, economics, political science, static GK, current affairs, Bihar special, इन सभी सेक्शन से प्रश्न पूछे जाते हैं। 100 प्रश्न पूछे जाते हैं, सभी ऑब्जेक्टिव होते हैं और इस पेपर में हमें केवल क्वालिफाई करना होता है। इसका मार्क्स हमारे टोटल मार्क्स में नहीं जुटता है, लेकिन याद रखना इसको क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 2020 में जो जीईएस का एग्ज़ाम हुआ है साइंस और कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स का, उनके पेपर का रिव्यू करेंगे, देखेंगे किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा पहला प्रश्न है, भगवत गीता जो है किसके द्वारा लिखा गया? तो दोस्तों ये महर्षि व्यास के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न, अमेरिका जो है दोस्तों ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उदाहरण है। जीटी रोड यानी grand track, grand trunk road जो बनाया गया है दोस्तों ये शेरशाह सूरी के द्वारा बनवाया गया है। आपको पता होगा इसका ये जो है ना शेरशाह का मकबरा कहाँ है, तो सासाराम में है। जीटी रोड यानी ग्रैंड ट्रंक रोड जो है दोस्तों ये शेरशाह सूरी ने बनवाया। अगला प्रश्न, गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे। पहला एटम बम नागासाकी पर गिराया गया था। पंचतंत्र के जो रचनाकार है दोस्तों ये विष्णु शर्मा हो जाएंगे। आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय जो है दोस्तों ये पटना में है। वैशाली जिले का जो मुख्यालय है ये हाजीपुर में है। यस बैंक जो है दोस्तों एक निजी बैंक है। अगला प्रश्न, राजा राम मोहन राय जो है दोस्तों एक प्रसिद्ध सुधारक है। कांग्रेस का स्थापना अठारह सौ पचासी में हुआ, ए ए ह्यूम के द्वारा किया गया। भूदान आंदोलन के दोस्तों जो प्रणेता है ये आचार्य विनोबा भावे है। अगला प्रश्न, भारत का सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली में अवस्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, फागू चौहान जो है बिहार के राज्यपाल है। ये 2020 में जब एग्जाम हुआ उस समय के अनुसार है, जब अगर आप फ्यूचर में दे रहे होंगे तो उसके अकॉर्डिंग इसको याद रखेंगे। इस प्रश्न को आप अगले साल के लिए प्रिपेयर बिल्कुल नहीं कर सकते, क्यों? हो सकता है फ्यूचर में राज्यपाल चेंज हो सकते हैं। तो ये करंट अफेयर्स का चीज़ है, हमेशा बदलता रहता है हर पाँच सालों के बाद। अगला प्रश्न जो है दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को मनाया जाता है। उसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह प्रमुख भारतीय बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। अगला प्रश्न दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी जो है ये ईटानगर हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों अठारह नंबर, ब्लैंक स्पेस पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है। तो दोस्तों ये जो है ना जेंद अवेस्टा, ये पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है। आइंस्टीन के द्वारा सापेक्षता का सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। रणजी ट्रॉफी जो है दोस्तों ये क्रिकेट से संबंधित है। अगला प्रश्न, भारत का जो दोस्तों राष्ट्रगान है ये बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया है। उजली क्रांति जो है दोस्तों ये दूध से संबंधित है, दूध उत्पादन से। रोहित शर्मा जो है दोस्तों ये एक क्रिकेट खिलाड़ी है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। जनसंख्या के अध्ययन को जनांकी कहा जाता है दोस्तों। आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती जी थे। जयप्रकाश नारायण जी जो है दोस्तों समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए व्यक्ति थे। विश्व योगा दिवस जो है दोस्तों 21 जून को मनाया जाता है। लौह पुरुष के नाम से जो है दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल जाने जाते हैं। चीन जो है दोस्तों एक लोकतांत्रिक देश नहीं है। एडम स्मिथ जो है दोस्तों अर्थशास्त्र के जनक के रूप में जाने जाते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत में सबसे बड़ा वाणिज्य बैंक जो है दोस्तों ये भारतीय स्टेट बैंक है। भारत की वित्तीय राजधानी जो है दोस्तों ये मुंबई है। अगला प्रश्न, यामिनी कृष्णमूर्ति एक प्रसिद्ध नर्तकी है। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों 1917 में की गई। भारत के संविधान को दोस्तों 24 भागों में बांटा गया है। राज्यसभा के कितने सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किए जा सकते हैं? तो 12 दोस्तों। भारत ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में वैश्वीकरण प्रक्रिया में प्रवेश किया। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2017 में संपूर्ण स्वच्छता अभियान प्रारंभ किया गया। अगला प्रश्न दोस्तों, लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है दोस्तों ये 545 है। एक्जिमा जो है दोस्तों ये त्वचा से संबंधित रोग है, इसमें शरीर में खुजली की तरह होता रहता है। अगला प्रश्न दोस्तों, भास्कर एक भारतीय गणितज्ञ थे। माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 में लड़ी गई। उसके बाद दोस्तों ऋग्वेद जो है सर्वाधिक प्राचीन वेद है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 में पारित किया गया। भारत में शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। पवित्र ग्रंथ, पवित्र गाय नेपाल का राष्ट्रीय पशु है। मोबाइल कंपनी नोकिया फिनलैंड देश की है। अगला प्रश्न दोस्तों, आईसीटी का अर्थ इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है। अगला प्रश्न दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र पद सर्वप्रथम आर्थर टॉन्सले द्वारा प्रयुक्त हुआ। अगला प्रश्न दोस्तों, स्वपोषी पौधे खाद्य श्रृंखला निर्माता के रूप में माने जाते हैं। अगला प्रश्न, शाकाहारी प्रत्यक्ष रूप से जीवन जीने के लिए उत्पादकों पर निर्भर रहते हैं। वे जानवर जो केवल अन्य जानवर को खाते हैं मांसाहारी।
डेसिबल जो है दोस्तों ये ध्वनि की इकाई है। अगला प्रश्न दोस्तों, चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है। आपको पता होगा अंडा, मांस और दाल इन सभी में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। संतरा और नींबू जो है दोस्तों में विटामिन सी पाए जाते हैं। इंसुलिन का प्रयोग दोस्तों डायबिटीज़ के उपचार में किया जाता है। एनीमिया जो है दोस्तों रक्त की कमी से होती है, लौह की कमी से होती है। वर्मी कंपोस्टिंग में केचुआ शामिल होता है। पर्यावरण पर सर्वाधिक प्रभाव मानव हस्तक्षेप का पड़ता है। अगला प्रश्न, मानव जाति की आवश्यकताओं और पर्यावरण की सुरक्षा के बीच संतुलन बनाए रखना संसाधनीय विकास कहलाता है। सुंदरबन सदाबहार वन के लिए जाना जाता है। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पे है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित वृक्षों में से किस में औषधीय गुण पाया जाता है? तो नीम में। अगला प्रश्न दोस्तों, मरकरी मिनमाटा रोग के लिए उत्तरदायी है। अगला प्रश्न, सीसा का सेवन मुख्य रूप से मस्तिष्क को नुकसान पहुंचा सकता है। अगला प्रश्न 68 का हो जाएगा दोस्तों, लाल। मलेरिया जो है ना दोस्तों ये परजीवी संक्रमण से उत्पन्न होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के स्तर में वृद्धि के कारण ओजोन रिक्तीकरण होता है। प्रदूषण के कारण सूर्य में क्षय नहीं हुआ है। जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत औद्योगिक प्रदूषक है। अगला प्रश्न दोस्तों, सूर्य जो है ऊर्जा का परम स्रोत है। परमाणु संलयन सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। भारत में वन भूमि की अधिकतम हानि कृषि के कारण होती है। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत में ताप विद्युत उत्पादन कोयला को जलाकर किया जाता है। पारंपरिक परमाणु रिएक्टर में यूरेनियम ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कोयला से प्राप्त ऊर्जा ऊर्जा का अक्षय स्रोत नहीं है। 79 प्रश्न है दोस्तों, ब्लैंक स्पेस जलने पर न्यूनतम प्रदूषण उत्पन्न होता है तो प्राकृतिक गैस। हाल के दशकों में वनों की कटाई से जैव विविधता की हानि का परिणाम सामने आया है। अगला प्रश्न दोस्तों, बिटुमेन कच्चा तेल से प्राप्त होता है। संशोधित जल पीने योग्य होता है। वर्तमान में भारत में बायोडीजल का उत्पादक जटरोफा वृक्ष से किया जाता है। सौर पैनल के निर्माण में चांदी धातु का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, जापान नियमित भूकंपों के कारण जाना जाता है, फिर भी बड़े विकसित देश है, आपको पता ही होगा। हमेशा यहाँ पे दिन में चार से पाँच बार भूकंप आना आना है हर रोज, फिर भी ये बहुत विकसित राष्ट्र है। एक जंतु प्रजाति के संपूर्ण विनाश होने को विलुप्त होना कहा जाता है। समुद्री जल का स्तर मुख्य रूप से हिमनदों का पिघलना के कारण बढ़ता है। अगला प्रश्न दोस्तों, आपको पता ही होगा एमपी को बाघराज के रूप में जाना जाता है और सांखला एक व्यक्ति का नाम है जिसे टाइगर मैन ऑफ इंडिया के रूप में भी जाना जाता है, यानी टाइगर मैन के रूप में ये जाने जाते हैं। और एमपी को बाघ टाइगर स्टेट के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे टोटल 11 टाइगर रिजर्व है। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत में सबसे बड़ी ताजे जल की झील है तो ये वुलर झील हो जाएगा। भारत में सबसे बड़ा मृदा समूह काली मिट्टी का है दोस्तों। अगला प्रश्न, सीएनजी से अभिप्राय है संपीड़ित प्राकृतिक गैस। अगला प्रश्न, ब्लैंक स्पेस एक जीवाश्म ईंधन नहीं है तो ये लकड़ी हो जाएगा, बाद बाकी सभी है। अगला प्रश्न दोस्तों, मीथेन सीएनजी का मुख्य घटक है। अपशिष्ट पदार्थों से विद्युत उत्पादन की विधि को ब्लैंक स्पेस कहा जाता है। इसके बारे में आप लोग हमें बताना। इसका आंसर 94 का। 95 है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा परमाणु दुर्घटना। 96, भारत में सबसे अधिक घटित होने वाली प्राकृतिक आपदा, तो ये आपको पता ही होगा बाढ़। अगला प्रश्न, वह बिंदु जहां से भूकंप हलचल सर्वप्रथम उत्पन्न होती है तो एपी सेंटर हो जाएगा। बाबा आमटे नर्मदा बचाओ आंदोलन के नेता थे। अगला प्रश्न दोस्तों, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष हस्ताक्षरित हुआ? तो ये उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो दोस्तों ये था साइंस और कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स का जो एग्ज़ाम हुआ था 2020 में, इनका Question Paper का रिव्यू। इसी प्रकार से अगर आप LNMU से जुड़ी हुई वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल सम्पूर्ण English को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों मैं आपको हमेशा कहूँगा कि जीएस की प्रिपरेशन आप जब कभी भी करें तो केवल और केवल पिछले 4 से 5 सालों के Question Paper को ही आप रिवीजन कर ले, मैक्सिमम प्रश्न यहाँ से आ जाएंगे। लगातार जो मैं प्रीवियस ईयर के Question Paper का वीडियो जो बना रहा हूं तो मैं देख रहा हूं कि 70 से 75% हूबहू दूसरे वाले शिफ्ट से डायरेक्ट पूछा गया है। तो इसीलिए आप किसी अन्य मटेरियल पर बिल्कुल मत जाना, केवल प्रीवियस ईयर Question Paper को ही लगा लेना। और एक चीज़ और मैं बता दूं, प्रीवियस ईयर 2018, 19, 20 जब अभी मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक 20 तक मैं सभी पेपर को, अ, रिव्यू कर चुका हूं, सभी पेपर का रिव्यू कर चुका हूं। लगभग 10 के आसपास वीडियो अभी तक बनाया हूं, फ्यूचर में और बनाऊंगा। और एक प्लेलिस्ट बना दिया हूं पार्ट थर्ड जीईएस, तो इस प्लेलिस्ट में आप जा करके सभी वीडियोज को देखना। किसी बुक, किसी गाइड, किसी गेस पेपर लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप वीडियो को गौर से सुनना और आंख से प्रश्न को देखोगे, कान से मेरे आवाज़ को सुनोगे, बस सफिशियंट हो जाएगा दोस्तों। Thank you so much दोस्तों।